Lord Krishna Naman, Lord Krishna Naman to all of you, my all sweet dear student. Now we discuss about horticulture crops. Horticulture फ़सलें हम किसे कहते हैं, है ना? Vegetables, fruits and flower are also grow on a large scale. अगर हम सब्जियों को, फल को और फूलों को एक बड़े स्केल पर उगा देते हैं, not as large as crop plant, crop plant के रूप में, ठीक है। Large scale cultivation of vegetable, fruit, fruits and flower plants is called horticulture. तो इन सबको हम क्या कहते हैं? हॉर्टिकल्चर। आप ऐसे ही बोल सकते हैं, horts means hort, hortus means garden और कल्चर मीन्स कल्टीवेशन, यानी कि गार्डन के अंदर जो हम कल्टीवेशन करते हैं उसे हम हॉर्टिकल्चर कहते हैं। बेटा ये अप्लाइड एग्रीकल्चर का सब्जेक्ट है। भाई हमने सबसे पहले इस चैप्टर को अगर हम पढ़ रहे हैं तो हमें एग्रीकल्चर के बारे में पता होना चाहिए। उसके बाद अप्लाइड ब्रांच कौन-कौन सी है हमें उनके बारे में भी पता होना चाहिए, जिसके बारे में हम बात करेंगे। तो पहली ब्रांच जो अप्लाइड ब्रांच थी वो आपकी हॉर्टिकल्चर है, ठीक है। Vegetable and fruits provide us minerals and vitamins. तो वेजिटेबल और फ्रूट्स हमें मिनरल और विटामिन्स प्रोवाइड कराते हैं। मिनरल्स जो होते हैं वो, आ, आप जानते हैं, जैसे कि कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन, ये सब क्या है? मिनरल्स हैं। और विटामिन्स क्या हैं? विटामिन्स और हार्मोन्स दोनों ही प्रोटीनस नेचर के होते हैं, ऐसे समझ लो आप। Vitamins and hormones both are proteinous nature. So vitamins made with the help of protein. Vitamins protein से मिलके बना होता है, एक तरह का प्रोटीन ही होता है। तो आप ऐसे याद कर लीजिए कि कहीं ना कहीं विटामिन भी अमाइनो एसिड के कॉम्बिनेशन से बना होगा, है ना। तो ये हम आपको समझना, आप इसे ऐसे समझ सकते हैं, ठीक है। A list of some horticulture crop in given in the following table. Vegetables में पोटैटो, जिसे हम कहेंगे सोलानम ट्यूबरोसम, ये बॉटनिकल नेम आप ज़रूर लिस्ट बनाइए इनकी। मैं सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको जो भी नाम सब्जियों का, फलों का मिल जाए, आप उनके बॉटनिकल नेम सर्च करिए, उनकी लिस्ट बनाइए। हम अभी से याद करेंगे। हमारे क्लास में ये बॉटनिकल और जूलॉजिकल नेम नहीं है, लेकिन हम फिर भी इन्हें अभी से समझने की कोशिश करेंगे, है ना। Potato, tomato, cabbage, spinach, onion, radish, ये सब वेजिटेबल हैं। आप इनके बॉटनिकल नेम सर्च करिए, ठीक है। फ्रूट्स में orange, bananas, grapes, guava, apple, mango, papaya, ये सब फ्रूट्स हैं। इनके आप बॉटनिकल नेम सर्च करिए, ठीक है। डेकोरेटिव प्लांट्स में क्रोटॉन्स, कैक्टस, बॉगेनविलिया, ये तीनों भी आप एक बार सर्च कर लीजिए। फ्लावर में रोज, जस्माइन, मैरीगोल्ड, बाल्सम, ये भी सब फ्लावर हैं। तो आपने यहाँ हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स के बारे में देखा कि ये सभी जो क्रॉप्स थी ये हॉर्टिकल्चर की क्रॉप्स थी। अब हम बात करने वाले हैं हमारे सबसे अच्छे टॉपिक जिसे हम कहते हैं क्रॉप सीजन्स। क्या कहते हैं? Crop season. In our country there are two main crop. हमारे देश में दो मेन क्रॉप्स हैं। ऐसा नहीं है कि केवल दो ही हैं, तीन भी हैं भाई, रबी की फसलें, खरीफ की फसलें, जायद की फसलें, लेकिन अब बुक ने दो दिए हैं तो आप दो देख लीजिए। In our country there are two main crop, these are known as rabi season and kharif season. Rabi season and kharif season. Rabi crop, the crop which are so sown during winter are called rabi crop. ऐसी फसलें जो सर्दियों में बोई जाती हैं उन्हें हम रबी क्रॉप कहते हैं। क्या कहते हैं? रबी क्रॉप्स कहते हैं। रबी मीन्स स्प्रिंग। प्यारे विद्यार्थियों, अरबिक लैंग्वेज में आपने अरबिक सॉन्ग तो सुने ही होंगे ना स्टूडेंट्स, नहीं सुने हैं तो सुन लीजिएगा, आज क्लास होने के बाद कोई एक अरबिक सॉन्ग सुन लीजिएगा, ठीक है। तो अरबिक लैंग्वेज में रबी का मतलब होता है स्प्रिंग। अरबिक भाषा में रबी का मतलब होता है स्प्रिंग। तो also known as winter crops. तो इस रबी यानी कि जो स्प्रिंग अरबिक भाषा में है इसे हम विंटर क्रॉप भी कहते हैं क्योंकि ये सर्दियों में बोई जाती हैं। तो सो इन यानी कि इसका बुआई का टाइम है मिड नवंबर, नवंबर के बीच में, है ना, एंड ऑफ मानसून, जबकि मानसून का एंड होता है। और इसे हार्वेस्ट करेंगे हम अप्रैल मई में, अप्रैल मई में इसे हार्वेस्ट करेंगे, इसकी कटाई करेंगे। The crop are grow either with rain water that has percolate into the ground और विद इरिगेशन, है ना। तो आ, जैसे कि एग्जांपल में कौन कौन सी फसलें हैं, बार्ले है, वीट है, पी है, ऑनियन है, टोमेटो है, ग्राम्स है, है ना। Rabi crop season last from October November में इसकी बुवाई हो जाएगी। कब तक चलेगी ये? मार्च अप्रैल तक, यानी कि अक्टूबर नवंबर से चलेगी मार्च अप्रैल तक। Rabi crop are sown in the beginning of winter, October November, and harvested in March April. That is why rabi crop are also called winter crop. इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं? विंटर क्रॉप कहते हैं, क्योंकि ये सर्दियों में होती हैं। Wheat, gram, barley, mustard, potato are rabi crop, है ना। अभी जो अ, अभी इन क्रॉप्स की कटाई चल रही है, जो रबी की क्रॉप थी ना उनकी क्या हो रही है? कटाई चल रही है। चलो, do you know paddy crop need more water. धान की फसल को ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। That is why is grow in rainy season. इसी इसीलिए क्यों इसे हम रेनी सीजन में, इसीलिए तो रेनी सीजन में इसको हम बोते हैं क्योंकि हम कहीं ना कहीं ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है, है ना। अब हम बात करेंगे kharif crop. The crop which are sown during rainy season are called kharif crop. Kharif crop season last from June, मतलब जून के लास्ट में इसे बोते हैं, जून जुलाई में, और ये सितंबर अक्टूबर तक चलती हैं। Kharif crop are called summer crop. Kharif की फसलों को हम गर्मियों की फसलें कहते हैं, समर क्रॉप कहते हैं। Kharif crop are sown in beginning of monsoon, ये मानसून के शुरुआत होने पर इसे बो दिया जाता है जून जुलाई में, and harvested at the end of the monsoon September October. और जब मानसून का लास्ट समय होता है, एंड टाइम होता है सितंबर अक्टूबर के टाइम पे, तब इसकी कटाई हो जाती है, जिसमें आपका पैडी आएगा, धान आएगा, यानी कि मेजी, ग्राउंडनट, कॉटन्स, पल्स, ज्वार आर सम खरीफ क्रॉप, है ना स्टूडेंट। खरीफ क्रॉप के बारे में हम बात कर रहे थे स्टूडेंट, तो इसके बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन आपको देनी है, जैसे कि kharif means autumn, A U T O M N, kharif means autumn in Arabic. Arabic language में खरीफ को ऑटोमन कहते हैं, ठीक है। एक बार रिवीजन कर लीजिए इसका। Also known as monsoon crop, इसे हम मानसून क्रॉप कहते हैं। Sown in June, beginning of monsoon, इनकी बुवाई मानसून के शुरू होने पर यानी कि जून में होती है। हार्वेस्टेड इन नवंबर, और इनकी कटाई जो होती है नवंबर में होती है। एंड ऑफ द मानसून, जब मानसून का एंड हो जाता है। Dependent on quantity of rain, और ये रेन की क्वांटिटी पर निर्भर करती हैं एंड वाटर पर निर्भर करती हैं। इसके एग्जाम्पल हैं cotton, soybean, sugar cane, turmeric, paddy, rice, maize, moong, pulse, groundnut, red chilli, ये सब इसके एग्जाम्पल हैं, ठीक है स्टूडेंट। अब हम बात करते हैं do so now you know. So अब आप क्या-क्या जानते हैं एक बार देख लीजिए। The plant grow in large quantity are called crop plants. आप इनके नोट्स बनाइएगा, ठीक है, हर स्टूडेंट नोट्स बनाएगा, अपने खुद के नोट्स तैयार करेंगे। चैप्टर कोई भी स्टार्ट होने वाला होगा, आप पहले से पहले उसके नोट्स बनाएंगे, ठीक है। The product of cultivated plant is called crop plants. Large scale, uh, cultivations of vegetable, fruits and flower plant is called horticulture. Uh, the crop sown in October, November and harvested in March, April, uh, is called, uh, Rabi crop. Example में wheat, gram, barley और potato. The crops sown in June, July and harvested in September, October are called Kharif crop. Example rice, maize, groundnut, cotton or pulse. Okay student, thank you, thank you very much.